अगली खबर का रुक करते हैं, राजधानी भोपाल से इस वक्त की अगली बड़ी खबर मिल रही है, जन आक्रोश पद्यात्रा शुरू हो गई है बोर आफिस चौराहे पहुचे हैं, कॉंग्रेस कारी करता जन आक्रोश पद्यात्रा शुरू हो गई है, सरकार के खिलाफ जम कर नारे बाजी की जा रही है इस वक्त की बड़ी खबर अरजधानी भोपाल से आपको बता रहे हैं, महंगाई, डीजर, पेट्रोल, गैस के दामों के खिलाफ विरोध किया जा रहा है बोर आफिस से ये पद्यात्रा मिन्टो हॉल तक निकाली जाएगी, पूर्मंत्री पीसी शर्मा के नेतरत्व में सड़क पर कॉंग्रेसी उतरे है निगम और बिजली दफ्तर पर जलेगी बिल और टैक्स रसीदों की हुली, पूलिस ओप रशासन ने सुरक्षा व्यवस्ता के पूरे इंतजाम किया है खबर नारजानी पोपाल से आपको बता रहे हैं, बोर आफिस पहुचे हैं, कॉंग्रेस कारिकर्ता चनाक्रोश पद्यात्रा शुरू हो गई है, सरकार के खिलाफ जमकर नारे बाजी की जा रही है महिंगाई को लेकर ये विरोध प्रदर्शन कॉंग्रेस कारिकरताओं का डीजल पैट्रोल गैस के दामों के खिलाफ विरोध कर रहे हैं, सड़क और बिजली सहित कई मुद्दों पर विरोध प्रदर्शन किया जा रहा है बोर ओफिस से मिन्टो हॉल निकाली जाएगी पद्यात्रा, पूर्मंत्री पीसी शर्मा के नितरत्व में सड़क पर उतरे हैं कॉंग्रेसी निगम बिजली दफ्तर पर जलेगी बिल और टेक्स प्रसीदों की होली जन आक्रोश पद्यात्रा शुरू हो गई है खबर पर अधिक जानकारी देंगे समवादाता दुश्यंत पारशार अमारे साथ पोन लाइन पर जुड़ गए है दुश्यंत बोर्ड ऑफिस वराहे पोचें कॉंग्रेस कारिकरता जन आक्रोश पद्यात्रा शुरू हो गई है पूर्मंद्री पीजी तर्मा के नित्रस में शुरू हो गई है और जिस तरीके से लगातार सरकार के खलाप नाने बाजी यह पर देखרू देंग司 अगर पद्यात्रा की बात कि या तो बोड ऑफ पीर जुन है पूरी पदयात्रा और उसके बाद पूरी पदयात्रा की बात की जाए तो वो मिंट अहल तक इसको ले जाया जाएगा इसके पहले अगर निगम दफ्तर रास्ते में पड़ेगा तो उसमें जो प्रॉपर्टी टेक्स के जो तरीके से बिल है उनकी होली जलाई जाएगी साथी जन हित्त के जो मुझते हैं उनको ठाकर लगातार नारेवादी जो है वो कॉंग्रेस के कालेकरता कर रहे हैं बिल्कुल दूशिन इस तरीके से महंगाई बढ़ती जा रही है पेट्रोल डीजल और गैस बिजली सभी के दाम एकदम से बढ़ते जा रहे हैं तो क्या कुछ मा दूश्य काल में जो लोगों की जानकारी के लिया कंग्रिस की जन अक्रोशादरा बोर्ड ऑफिस पहुच चुकी है यहां से पद्यातरा मिंटो हॉल निकाल जाएगी कई मांगे हैं महंगाई को लेकर देखने वाली बात होगी कि किन मुद्दों पर आगे चर्चा का विशे बनेगा